महादेवाद भोले नात शिव शम्भू तेरी शरण में हम है आए बस लीन रहे तेरी भक्ती में और कुछ भी ना हम को सुहाए भोले नात शिव शम्भू तेरी शरण में हम है आए बस लीन रहे तेरी भक्ती में और कुछ भी ना हम को सुहाए देवों के देव मेरे महादेव हम तेरा ही ध्यान लगाए इस रोम रोम और कडड में प्रभू तुम ही तुम हो समाए शिव की रात है घर घर में महादेव है सब न सजाए बड़े बोल्ड और सण से का महादेव को भोग लगाए शिव की रात है घर घर में महादेव है सब न सजाए मेरा रोम रोम और कडड गाए ओम नमा शिवा महादेव है ओम नमा शिवा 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 मेरा रोम रोम और कड़ कड़ गाए ओम नमा शिवा वो नमा शिवा ओम नमा शिवाए ओम नमा शिवाए आमाँ शिवाइ अन्माँ शिवाइ आमाँ शिवाइ ओम नामा शिवाद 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 एकल अभ्यान जो पंच मुखी सिक्षा पर चलती है उसमें से एक सिक्षा है संस्कार सिक्षा उसी संस्कार सिक्षा के अंतरगर हमारे मन में आया कि बाल कावड यात्रा इस सावन के परवब महिने पर करना चाहिए जिससे बच्चों के अंदर हमें सनातन धर्म की एक चवी डाल सके और उन्हें जना सके कि कावड यात्रा करकर शिप जी को कैसे जल चड़ाते हैं और इसी दोरा हम सनातन धर्म का प्रचार करना चाह रहे हैं इस अभ्यान में एकल अभ्यान के सब मारवडी वा मन जागरीती सक्का जारसुडा ने भी हमें पूरा सहीयोग दिया और आज हम इतना सफल रहे कि 50 से 60 बच्चे साथ में थे और उनसे भी बड़ी बात है कि आज समय निकाल कर उनके अभिवावक चाहे माता पिता हो चाहे दादा दादी हो हमारे साथ इस कावड यात्रा में धूम धाम से नाश्टे गाते इस यात्रा में सफल किया और बच्चो तो यही है कि आने वाला समय में अब जैसे कि गुरु दिवस टीचर्स डे आने वाला है लेकिन क्यूंकि उसके एक रूप रेखा बदल गई कल यूग में लेकिन अब मेरा आगे का प्रयास यही रहेगा कि एकल अव्यान वो गुरु दिवस एक गुरु सिश्य परंपरा के अंतरगत पूरा करे इसके लिए हमने सोचा गए कि स्कूल में जाकर टीचर्स से बात करकर उन्हें बताए कि कैसे टीचर्स को तिलक लगाना फूल चड़ाना उनके पैर को दोना आशिरवाद लेना इस परंपरा के अंतरगत यह गुरु दिवस मनाया जाए ऐसे मन में इच सनातान धर्म इसेरे बताबार लगी अब केंदा अमर गोलवम केंदा जिस्वान महादेवी केंदा चड़ा जिसी से सब्सक्राइबार लगी आज इटागों प्रयास कर आज इचे एथे प्रया पचास साथे जब च्वा आज जोग देश्वान से लेगा हमें बहुत खुसी कर दो से सवी जब कर आज मिसेत बहुआ के जब बहुआ कर दो आब है। समय !